गौरव का क्षण है, आज गणतंत्र दिवस है और गणतंत्र दिवस के मौके पर काशी का संगीत घराना गौरवान्वित है। पद्मश्री शिवनाथ मिश्रा जी के घर पे हम मौजूद हैं और इनकी तीन पीढ़ियां आज हमारे सामने। आप देखिए, ये रियाज कर रहे हैं लोग। तो आज इस क्षण पर जबकि पद्मश्री आपको मिला है, तो सबसे पहले हम आपके मनोभाव को जानना चाहेंगे कि ये जो क्षण है इसे लेकर आपका क्या कहना है, आपकी प्रतिक्रिया हम जानना चाहेंगे।
हमारे प्रतिज्ञा
जी।
मतलब यह है कि ये जो हमको मिला है पद्मश्री, हमारे लिए बहुत सौभाग्य की बात है और हमारे मन में और आगे सितार बजाने का मन कर रहा है और शिष्य लोगों को सिखाने का मन कर रहा है। हमारे पुत्र देवव्रत हैं, हमारे पौत्र कृष्णा मिश्रा हैं, इन लोगों को सिखाएंगे और लोगों को हम सिखाएंगे। तो मन में हमारे बहुत उत्साह है और यह मिलने से हमको ये हुआ कि सरकार ने हमारे लोग के लिए, संगीत के लिए कुछ किया। तो और इसी तरह से करते रहेंगे तो हमको लोग को और उत्साह मिलेगा और, और हम उसके रियाज करेंगे। अभी भी हम कम से कम तीन चार घंटे का रियाज करते हैं अभी भी।
पंडित जी, सरकार का ये कदम संगीत और कला के क्षेत्र में कितना बड़ा, कितना सराहनीय? संगीत और कला के क्षेत्र में सरकार का ये प्रयास, पद्मश्री और पुरस्कारों को देना, संगीत घरानों को इतनी प्राथमिकता पर रखना, चूंकि काशी के कई ऐसी संगीत की विधाएं हैं जिनको सरकार ने चुना है इन पुरस्कारों के लिए, तो कितनी बड़ी चीज?
यह ऐसा है कि बहुत लोगों ने प्रयास किया या नहीं किया, मगर हम लोग इसके लिए सोच रहे थे कि अगर हमको कोई सरकार की तरफ से, क्योंकि विदेशों में हमको बहुत पुरस्कार मिला है मगर हमारे भारत में हमको कोई पुरस्कार नहीं मिला है। तो हमारा ध्येय यही था कि सरकार हम लोगों के ऊपर ख्याल करे, हमारे संगीत को आगे बढ़ाने के लिए सरकार ने जो हमको पद्मश्री दिया है तो उसके लिए हम सरकार को बहुत धन्यवाद देते हैं। और सरकार ने हमको इस योग समझा तो हमने अपनी कठिन तपस्या किया है। कम से कम पैंसठ बरस के ऊपर हो गया सितार बजाते हमको। छत्तीस साल हमने सर्विस किया है संपूर्णानंद संस्कृत यूनिवर्सिटी में।
पंडित जी, सितार के लिए एक और नाम सामने आता है और बड़ा नाम, पंडित रविशंकर प्रसाद जी।
हाँ, रविशंकर जी का तो उनको तो भारत रत्न थे, वो तो सितार के एक हस्ती थे। और उसके बाद जो हमको मिला है बनारस में सितार, दूसरे दूसरे नंबर पर हमको मिला है सितार में। तो सितार में और किसी को नहीं मिला, रविशंकर जी के बाद बनारस में हमको मिला है। तो हमको बहुत मन में उत्साह हो रहा है कि रवि
रविशंकर जी के बाद आपको जब मिला तो।
रविशंकर जी के बाद हमको मिला तो हमको मन में और हो रहा है कि हम भी और मेहनत करें और उस ऊंचाई पर पहुँचें।
निश्चित तौर पे पंडित रविशंकर जी के जाने के बाद सितार की जो ये विधा थी, ये कहीं ना कहीं थोड़ी सूनी सी थी और आप दूसरी पीढ़ी के हैं और सितार में आपका भी काफ़ी योगदान समझ में आता है देवव्रत जी। तो आज सबसे पहला आपके पिताजी को इस सम्मान से नवाजा गया है, तो आपकी प्रतिक्रिया क्या है?
मेरी यही प्रतिक्रिया है कि अभी जो पंडित रविशंकर जी के जाने के बाद एक जो बनारस में थोड़ी सी सितार के प्रति उदासीनता आ गई थी कि स्टूडेंट्स भी हमने देखा कि कम आ रहे थे और लोगों की जिज्ञासा कम हो रही थी सितार के, लोग गायन के प्रति और तबले और और इंस्ट्रूमेंट्स के लिए जा रहे थे। लेकिन पंडित जी के जाने के बाद सितार में कम कम लोगों का रुझान था। लेकिन ये जो हाँ एक तरह से बहुत डाउनफॉल हो रहा था।
खत्म हो गया था।
लेकिन जब से ये पिताजी को ये अवार्ड मिला है और कई, मुझे ये लगता है कि इसके बाद जो है, जो सितार को ये जो बूस्टअप है यंग लोगों के लिए, जनरेशन के, हाँ ये ये जो है बहुत बड़ा काम करेगा।
उसको और आगे ऊपर बढ़ाएँगे।
हम लोग तो विदेश में, देश विदेश में हर जगह प्रोग्राम करते हैं, हम लोगों के हज़ारों शिष्य पिताजी के हैं पूरी दुनिया में। लेकिन हम लोगों का ये है कि ये जो विधा है, पिताजी ने एक नई विधा, जो बनारस का घराना, सितार का घराना, गायन का घराना था, तबले का घराना था, इन्होंने सितार का घराना स्थापित किया है। आप देखिए कि मैं उनका पुत्र हूँ और मेरे पुत्र कृष्णा मिश्रा, तो थ्री जनरेशन एक साथ, जो कि बहुत रेयर है, एक साथ सितार बजा रहे हैं। तो ये एक घराना इन्होंने स्थापित करके लोगों को सितार का जो हमारे बनारस की बारीकियां हैं, जो हमारे गायकी अंग का सितार है, उस वो लोगों को दर्शाया है, वो लोगों को सिखा रहे हैं पिताजी। तो ये हमारे हिसाब से सितार के लिए एक बहुत बड़ा, सितार वादन के लिए एक बहुत बड़ा मील का पत्थर साबित होगा ये अवार्ड पिताजी को जो मिला है।
निश्चित तौर पे जिस तरह से सितार वादन का घराना कहीं ना कहीं पंडित रविशंकर जी के जाने के बाद थोड़ा निराश था, अब उसमें जान आ गई है और कृष्णा जी हमारे साथ हैं, तीसरी पीढ़ी है। तो कृष्णा जी, आने वाले समय की तस्वीर कैसी देख रहे हैं?
आने वाले टाइम में मतलब दादाजी की तरह बनना है, मतलब एकदम सितार को लेके अपना जीवन बनाना है। और
प्रेरणा स्रोत कौन है, दादाजी या दादाजी के अलावा काशी में एक और नाम सामने आता है?
मेरे दादाजी मेरा इंस्पिरेशन है और और भी लोग और भी बड़े बड़े सितार वादक हैं और वो भी इंस्पिरेशन, मैं उनका भी सुनता हूँ, पंडित रविशंकर जी।
और मेरे दादाजी का भी मतलब बहुत इसमें मतलब मेरे सितार को आगे बढ़ाने में उनका भी बहुत वो है, बहुत मेरे मे, मेरे साथ मेहनत करते हैं मतलब मेरे पीछे मुझे आगे बढ़ाने के लिए। और बहुत खुशी होता है कि ये अवार्ड दादाजी को मिला सरकार द्वारा, बहुत खुशी हो रहा है। तो।
तो खुशी और खुशी जाहिर करने की वजह भी है। काशी के सितार वादन का जो घराना है वो उत्साहित है और उम्मीद ये जताई जा रही है कि आने वाले दिनों में न सिर्फ इससे इस घराने के बल्कि इस विधा से जुड़ने वाले लोगों का उत्साह भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। एक बार फिर से काशी का संगीत घराना निखरता हुआ नजर आएगा। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, Varanasi.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।